हेलो बच्चों, तो आज हम एक नई चीज़ स्टार्ट करने जा रहे हैं। नई चीज़ क्या है? Daily top 10 question for NEET examination. और इन टॉप 10 क्वेश्चंस के अंदर जो मैं क्वेश्चन डिस्कस करूंगा आप लोगों से, वो वही क्वेश्चन है जो नीट एग्ज़ाम में आए हैं और फ्यूचर में भी जो नीट के पेपर्स होंगे उनमें आपको देखने को मिलेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार-बार रिपीट होते रहते हैं, वो क्वेश्चन हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। Daily top 10 question. अब ये टॉप 10 क्वेश्चन जो है 11th class के स्टूडेंट्स के लिए भी इम्पोर्टेंट है और 12th class के स्टूडेंट्स के लिए भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि नीट के सिलेबस में 11th भी है और 12th भी है। अभी रिसेंट में जो पेपर हुआ है नीट का, NEET 2021, तो उसी पेपर के क्वेश्चन मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। वो 10 क्वेश्चन जो हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। तो इम्पोर्टेंट ये है कि नीट का जो पेपर है उसके अंदर मैक्सिमम क्वेश्चन एनसीईआरटी से हैं और क्वेश्चन जो है बहुत इजी हैं, उन स्टूडेंट के लिए इजी जिन्होंने अच्छे से एनसीईआरटी को पढ़ा है। कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आउट ऑफ सिलेबस हो या एनसीईआरटी के बाहर से हो, बिल्कुल सिंपल, इजी और अच्छे क्वेश्चन है। बस रिक्वायरमेंट ये है कि बच्चे ने अच्छे से सारे चैप्टर पढ़े हों, 11th class और 12th class को अच्छे से पढ़ा हो, तो वो उस नीट के पेपर में बायो के क्वेश्चन तो अच्छे से कर सकता है। तो स्टार्ट करते हैं। First question, during the purification process for recombinant DNA technology, addition of chilled ethanol precipitate out. इस क्वेश्चन का मीनिंग ये है कि जो प्यूरिफिकेशन प्रोसेस होता है आर डीएनए टेक्नोलॉजी का, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का, तो उसमें जैसे ही चिल्ड इथेनॉल ऐड किया जाता है तो क्या प्रेसिपिटेट होता है, मतलब क्या ऑब्टेन होता है, क्या आइसोलेट हो जाता है। ऑप्शन में देखो आरएनए था, डीएनए था, हिस्टोन था और पॉलीसेकेराइड था। तो सबको पता है डीएनए आइसोलेट होता है, डीएनए प्रेसिपिटेट हो जाता है, तो आंसर इसका क्या होगा, बी, DNA ISOLATION होता है ये। और ये आपके 12th के अंदर है ये क्वेश्चन, आपके बायोटेक्नोलॉजी वाला जो पोर्शन उससे रिलेटेड है, प्लस जो आपके प्रैक्टिकल है DNA ISOLATION का, उस प्रैक्टिकल के अंदर भी है ये। उसमें डीएनए का आइसोलेशन करते हैं तो उसमें चिल्ड इथेनॉल ऐड करते हैं।
सेकंड क्वेश्चन देखिए, the term used for transfer of pollen grain from anther of one plant to stigma of different plant which during pollination bring genetically different type of pollen grain. देखो इस क्वेश्चन के अंदर इसकी फर्स्ट लाइन में ही इसका आंसर आ गया है, pollen grain from anther of one plant to stigma of different plant. Option देखिए, फर्स्ट है जीनोगेमी, सेकंड है जिटोनोगेमी, थर्ड है कैस्मोगेमी और फोर्थ है क्लिस्टोगेमी। तो डिफरेंट प्लांट और डिफरेंट फ्लावर्स होंगे तो क्या होता है वो जीनोगेमी, 100% जो क्रॉस पॉलिनेशन होता है तो जेनेटिकली डिफरेंट हो जाएंगे, क्योंकि आपने टाइप ऑफ पॉलिनेशन देखे हैं ओटोगेमी और एलोगेमी। ओटोगेमी मतलब सेम प्लांट से रिलेटेड होता है, एलोगेमी डिफरेंट प्लांट से रिलेटेड होता है, और एलोगेमी को ही हम क्या बोलते हैं, जीनोगेमी। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, which of the following stage of meiosis involve division of centromere. Meiosis cell division की कौन सी स्टेज में सेंट्रोमियर डिवाइड होता है? ऑप्शन देखिए, फर्स्ट है मेटाफेज फर्स्ट, सेकंड है metaphase second, third anaphase second और फोर्थ टीलोफेज सेकंड। तो देखिए सेंट्रोमियर कौन से स्टेज में स्प्लिट होते हैं? एनाफेज के अंदर। टीलोफेज में तो वो पोल्स पे पहुंच जाते हैं, तो एनाफेज सेकंड के अंदर सेंट्रोमियर स्प्लिट हो जाएगा। Gemma are present in gemma cup, gemma किसमें प्रेजेंट होते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है मॉस में प्रेजेंट होते हैं, सेकंड है इसके अंदर टेरिडोफाइट्स, थर्ड है सम जिम्नोस्पर्म, फोर्थ है सम लीवरवर्ट्स। तो आप याद करो, आपके माइंड में डायग्राम आना चाहिए, आपने इलेवेंथ में भी पढ़ा और ट्वेल्थ में भी पढ़ा है, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म। तो जो लीवरवर्ट्स होते हैं उसमें आता है आपके मार्केंशिया, और मार्केंशिया के अंदर GAMMA CUP देखने को मिलते हैं, तो आंसर क्या होगा? Liverworts. Next question, question number 5 देखते हैं। The production of gametes by the parents, formation of zygote, the F1 and F2 plant can be understand from a diagram called. Mendel वाला चैप्टर है आपके, आपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर देखा है, मेंडल ने मोनोहाइब्रिड और डाईहाइब्रिड जो एक्सपेरिमेंट किए तो उसमें वो चेकर बोर्ड्स बनाता है। तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन है कि वो चेकर बोर्ड जो होते हैं वो स्क्वायर होते हैं, वो किसने दिए हैं या उनको क्या कहते हैं। तो देखिए first option bullet square, second punch square, third Punnett square and fourth is net square. Correct answer हमने पढ़ा था, ये जो चेकर बोर्ड मेथड होता है किसने दिया? पुनेट ने दिया था, इसलिए इनको PUNNETT SQUARE बोलते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, which of the following plant is monoecious. Monoecious कौन सा है? मोनोशियस का मीनिंग मैंने आपको बताया था बाइसेक्सुअल, ये आपके चैप्टर नंबर फर्स्ट में है, reproduction in organism twelfth class के अंदर, वहां से ये क्वेश्चन पुटअप हुआ है। तो मोनोशियस प्लांट कौन सा? मोनोशियस का मतलब बाइसेक्सुअल, मतलब वो प्लांट जिसमें मेल और फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन प्रेजेंट हो। ऑप्शन देखिए, फर्स्ट है Carica, second is Chara, third Marchantia और फोर्थ है साइकस। करेक्ट आंसर आपको पता है कारा। कारा जो होता है वो मोनोशियस है, मोनोशियस मतलब बाइसेक्सुअल, उसमें मेल और फीमेल पार्ट एक ही प्लांट में प्रेजेंट होते हैं। Question number seven, mutation in plant cell can be induced by. Mutation plant cell में किसके थ्रू इंड्यूस होगा? अब म्यूटेशन जो करते हैं वो म्यूटेजन होते हैं, mutation causing agent known as mutagen. Twelfth से लिया गया है ये क्वेश्चन। ऑप्शन में देखो kinetin, second option infrared radiation, third option gamma rays and fourth option है जी एटीन। तो आंसर क्या होगा? गामा रेज जो होती हैं वो म्यूटेशन कॉज करती है। Question number eight, which of the following algae produce carrageen. ये आपके ट्वेल्थ इलेवेंथ क्लास से लिया गया है। इलेवेंथ क्लास के अंदर एल्गी वाला जो चैप्टर है उसमें थ्री टाइप के एल्गी आपने पढ़ी है, क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी, रोडोफाइसी। तो वहाँ आपने अलग अलग एल्गी की इंपॉर्टेंस स्टडी किया है। तो CARRAGEEN किससे रिलेटेड है? आंसर माइंड में आ गया होगा इलेवेंथ क्लास के बच्चों के। CARRAGEEN ऑब्टेन होता है रेड एल्गी से। तो फर्स्ट ऑप्शन इसमें दिया हुआ है ग्रीन एल्गी, सेकंड है ब्राउन एल्गी और थर्ड है रेड एल्गी और लास्ट में फोर्थ वाला ऑप्शन है ब्लू ग्रीन एल्गी। तो करेक्ट आंसर होगा red algae. Question number nine, correct sequence of PCR. PCR का मतलब होता है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन और इसका करेक्ट सीक्वेंस पूछा है। ये ट्वेल्थ क्लास के अंदर बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो तीन स्टेप होते हैं पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के अंदर। पहला ऑप्शन होता है, पहला जो स्टेप होता है PCR का वो होता है डीनेचुरेशन, सेकंड होता है एनेलिंग और थर्ड स्टेप होता है इसके अंदर एक्सटेंशन। तो ये सीक्वेंस हमें आइडेंटिफाई करना था इसका। क्वेश्चन नंबर टेन है, plant produce two type of spore. अगर किसी प्लांट में दो तरह के स्पोर बन रहे हैं तो आप उसको क्या बोलोगे, होमोस्पोरस या हेटेरोस्पोरस। तो होमो का मीनिंग तो सेम होता है, तो होमोस्पोरस तो नहीं बोलेंगे। डिफरेंट टाइप के स्पोर्स बन रहे हैं तो उसको क्या बोलेंगे, हेटेरोस्पोरस। तो ये टेन क्वेश्चन हमने आज डिस्कस किए हैं today's top ten for NEET examination. तो मैं चाहूँगा कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, तैयारी करें। आपका टारगेट आपके सामने होना चाहिए कि हमें डॉक्टर बनना है और डॉक्टर बनने के लिए हमें अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देना है। और बहुत सिंपल है, बहुत इजी पेपर आता है, बस हमें इलेवेंथ और ट्वेल्थ अच्छे से प्रिपेयर करना है।